टोटल इंदोर जिले में जो हमें लिष्ट विली थी वो 163 की थी लेखिन उसमें से जब हमारी टीम ने पूरा फेच आउट करने के लिए जब लोकेशन्स पर जाकर के देखा और बहुत सारी ऐसे भी लोग निकले जिनमें कुछ तो ऐसे रहे जो इंडिया आए ही नहीं है कुछ अधर डिस्टिक्स को चले गए, कुछ अधर कंट्रीज को चले गए, कुछ अधर स्टेट्स पे चले गए तो इस तरह से टोटल ओवरार इंदोर जिले में 91 का फिगर हमको फाइनली मिला जिसमें से कल देर रात तक के हमारी टीम ने 90 सेंपल्स कर लिये थे और एक जो सेंपल था, वो मिलिटरी हास्पिटल में वो 5 दिसंबर से आ करके वो लर्खी कुरेंटाइन हुई थी, और 7 दिन कुरेंटाइन रहने के बाद में 12 तारीक को भी उसका रिपोर्ट नेगेटिव है, इस तरह से टोटल 91 के हमारे सेंपल्स भी हो गए, और जो मेडिकल 90 सेंपल जो हमने भीजे थे, उसमें से कुल 68 सेंपल के रिपोर्ट साय थी, जिसमें से दो लोग पाजिटिव आए, और बाकी के सारे अभी नेगेटिव है, तो इन दोनों जो पाजिटिव आए हैं, उनकी भी कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग हमारी टीम के द्वारा कर ली गई, चुकि एक जो है आज मॉर्रिंग में आया है, तो इस तरह से उसकी जो रिपोर्ट मिलने के बाद में जो उसकी कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग की प्रक्रिया भी जारी है, पहले जो एक रिपोर्ट पाजिटिव आई थी, उसकी कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग होगी, इवन उसके ए अंकड़े आ रहे हैं उसमें काफी कम जा रहा है जबकि एसा बताया जा रहा है कि ठंड में कीसे बढ़ेंगे लेकिन कम हो रहे हैं देखें बेसिकली कल के जी हम अंकड़े की बात करते हैं तो कल हमने 4441 टेस्ट सेंपल किये थे और उसमें से 4128 सेंपल ऐसे नेगेटिव हैं वहीं 300 से इंपल पाजिटिव हैं तो कल की जो पाजिटिवीट रेट वो 6.7 परे सेंट पर अभराल जो हमारा पाजिटिवीटी रेट है वो अभी कुल जो मरीजों की संक्या इंड तिर पन हजार छेस्टो 230 है और ऑर उवर्याल पाजिटिवीटी रेट जो है वो पीरियेट भी जा चुक है और अभी कोल्ड के कारण भी जनता के द्वारा जो है कहीं न कहीं जागरुकता भी दिखाई जारी है आप लोगों के माध्यम से भी हमने उनको जागरुक करने का निरंतर प्रयास किया है और इसमें आप लोगों का भी बड़ा युगदान है जिसक बैसिकली डिश्टिक टास्वोर्स की जो बैठक थी उसमें हम आन्यमले दिनों में जो वेक्सिनेशन का प्रोग्राम और गर्जनेज करना है को ले करके उसको लेकर के विभिन विभाकों के बीच में अन्तर विभागी समनजस से स्थापित करके इस प्रक्रिया को कैसे अच कुछ निर्देश भी दिये हैं जिसके माध्यम से इस प्रक्रिया को और आसान कैसे किया जा सकता है ये बेसिक मोड़ो था इस में देखिए वेक्सिनेशन के लिए अभी कोई डेट अभी नहीं आई है हमारे पास में वेक्सिन किस कंपनी के आएगी ये भी अभी तैनी है जनत लगवाएं या नहीं लगवाएं और तीसरे स्थिति में वे लोग हैं जो बेस्ट वो दे रहे हैं कि जो जिनका बहुएरिल ये हम बात करें तो वो लोगों के दोरा इसा ये सो किया जा रहा है कि वो बेहतर तरीके से वेक्सिन आने के बाद में भी लोग अपनी जो सोसल ड इस्टेंसिंग मास्क और सनिटाइजर का उप्योग करते हुए उसको वेक्सिनेशन का प्रोग्राम भी कराएंगे तो ये कुलमिलाकर के जनता को जागरूप करने के लिए भी है और अंतर विभागी समन्वा के माध्यम से कि हमें वेक्सिनेशन के लिए कौन सा स्पार्ट करना है इसमें भी सभी विभागों में समन्वा जोर रही है फिर वेक्सिन जब वेक्सिनेशन का प्रोग्राम आर्गनाइज होगा तो उसमें जो टीम लगेगी उसमें भी अंतर विभागी समन्वा के जरत है तो बेसिकली डीटीएफ का जो मकसद था वो यही था कि अंतर अख सब्सक्राइड करें प्रमकिसा चाहिए और भी प्राफिक्त के कीिनियों से यहां है प्रेंड प्रथमिक्त नीक्ट कोunda है चाहिए ज्टे वहा existe सर इसमें टीम में लिये गए हैं पुरे अलमॉस्ट आप मान के चलें कि सासन से संबंधी सभी विभाग इस डिश्टिक टास्क फोर्स की टीम में है यॉर नेमें डेली डॉक्टर अमीत मालाकर नोडल आफिसर आईडी एस पेंड़ा झाल आफिसर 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 आपिसरा कि ब071,105 अमीम में ढुतिक टूरून आपिसरे लिए युरा आपिसरे ने,जर जूर आफिसरां से लिएका से सी